ओम शांति। आज 11 अगस्त 2023 के साकार मधुर महावाक्य है। आज की मधुर मुरली में बाबा ने बहुत सुंदर बात सिखाई कि बाबा बाप, टीचर, सतगुरु है, तो बाबा का बहुत बहुत रिगार्ड रखना है। बाबा की श्रीमत पर चलना ही बाबा का रिगार्ड रखना है। कहीं पर भी रहते ईश्वरीय पढ़ाई ज़रूर पढ़नी है, मुरली कभी मिस नहीं करनी है। घर बैठे भी अपने आप को गॉडली स्टूडेंट जो बच्चे अनुभव करते हैं, कभी भी पढ़ाई मिस नहीं करेंगे। नहीं आ सकते तो मुरली मंगा करके भी पढ़नी है, मुरली ज़रूर सुननी है या पढ़नी है। इसी पढ़ाई से आपको भविष्य में ताउसी तख्त मिलता है। जो अच्छी रीति पढ़ेंगे पढ़ाएंगे वो ताउसी तख्त के अधिकारी बनेंगे। जो बच्चे आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं उनका भविष्य में ऊंच पद नहीं हो सकता, वो प्रजा में चले जाएंगे। अभी हम ईश्वरीय गोद में हैं। इस ईश्वरीय गोद में कौड़ी से हीरे जैसा बनने के लिए आए हैं। अगर कोई बच्चे अच्छी रीति नहीं पढ़ते हैं तो ज्योत बुझ जाती है। बाबा आकर आत्मा की ज्योति जगाते हैं। याद दिलाया बाबा ने कि तुम्हें देही अभिमानी बनना है, देह अभिमान में नहीं आना। जो बच्चे देही अभिमानी बनते हैं, अच्छी रीति बाबा को याद करते हैं तो भविष्य ऊंच पद के अधिकारी बनते हैं। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, अभी तुम कौड़ी से हीरे जैसा बनते हो, अभी तुम कौड़ी से हीरे जैसा बनते हो। ईश्वर की गोद पाना माना ही हीरे जैसा बनना। श्रीमत तुम्हें हीरे जैसा बना देती है। क्वेश्चन है, सतयुग में किसी को तो ताउसी तख्त मिलता है बादशाही का, और किसी को दास दासी या प्रजापद मिलता है, इसका कारण क्या है? सतयुग में किसी को तो ताउसी तख्त मिलता बादशाही का, किसी को दास दासी या प्रजापद मिलता, इसका कारण क्या है? सतयुग में ताउसी तख्त उन्हें मिलता जो संगम पर ज्ञान सागर की पढ़ाई को अच्छी रीति पढ़ते हैं, धारण करते हैं, ज्ञान रत्नों का दान कर बहुतों को आप समान बनाते हैं। और जो गफलत करते हैं, देह अभिमान में आकर हंगामे मचाते हैं, उन्हें प्रजा पद मिल जाता है। देह अभिमान में आकर जो हंगामे मचाते उन्हें प्रजा पद मिल जाता। पढ़ाई पर ध्यान न देने वाले दास दासी बन जाते हैं। ध्यान से समझेंगे, सतयुग में ताउसी तख्त उन्हें मिलता जो संगम पर ज्ञान सागर की पढ़ाई को अच्छी रीति पढ़ते हैं और धारण करते हैं। ज्ञान रत्नों का दान कर बहुतों को आपसमान बनाते हैं और जो गफलत करते हैं, देवमान में आकर हंगामे मचाते हैं, उन्हें प्रजा पद मिल जाता है। पढ़ाई पर ध्यान न देने वाले ही दास दासी बन जाते हैं। ओम शांति। कौड़ी से हीरे जैसा बनने वाले सिक्की रदे पुरुषार्थी बच्चे जानते हैं, माया का तूफान लगता है। बच्चे कौड़ी से हीरे जैसा बनने का पुरुषार्थ करते हैं, परंतु श्रीमत पर न चलने के कारण फिर से माया का तूफान लगने से जोत बुझ जाती है। इस पर भी गीत है, बच्चों को मालूम पड़ा हम सो पूज्य देवी देवता थे। ये आत्मा सुनती है बेहद के मोस्ट बिलव्ड बाप द्वारा, उनकी महिमा गाई जाती। वह ऊंच ते ऊंच भगवान है। सारी सृष्टि में उनको याद करते हैं, क्योंकि इस दुनिया में बरोबर दुख ही दुख है। ऐसा मत समझो सब मनुष्य बेसमझ हैं। समझते हुए कि प्राचीन भारत बहुत ऊंच था और सब खंड अथवा धर्म थे नहीं, इसलिए भारत को प्राचीन कहते हैं। इतना समझते हैं, परंतु वो कैसे हुआ, कब हुआ, भारत पर हीरे जैसा कब और कैसे बनेगा ये नहीं जानते। भारत फिर से हीरे जैसा कब कैसे बनेगा ये नहीं जानते। अब तुम बच्चे सम्मुख बैठे हो और जो परदेश अर्थात बाहर सेंटर पर रहते हैं वो भी सुनते हैं। हीरे जैसा बनाने वाला बेहद का बाप कहते ये तुम्हारा अंतिम ईश्वरीय जन्म है, जबकि भगवान हीरे जैसा बनाने के लिए तुम्हें पढ़ाते हैं। तो ऐसे बाबा का कितना रिगार्ड रखना है। सत बाप, सत टीचर, सतगुरु का रिगार्ड रखा जाता। बाबा कहते बच्चों को सुख देने वाला मैं ही हूँ। इस समय तुम बच्चों को सुख देने के लिए आकर अपनी मत देता हूँ। कैसे सुखी बनाते हैं बाबा? बाबा आकर अपनी मत देते हैं। भगवान ने जो श्रीमत दी थी वो फिर मनुष्यों ने गीता में लिखा, परंतु यथार्थ नहीं। अब ये तुमको ऊंच ते ऊंच हीरे जैसा बनाते। स्वर्ग में तुम ही आ सकते हो। यूं तो सारी दुनिया की आत्माएं बच्चे हैं बाप के, प्रजापिता ब्रह्मा तो है ना। इस समय शिव बाबा के पोत्रे कहलाते हो, फिर पर पोत्रे तर पोत्रे भी कहलाते हो। वृद्धि तो होती जाती है। वास्तव में सबका रचयिता मैं बाप ही हूँ। पूछते हैं ना तुम्हें किसने पैदा किया? कहते अल्लाह ने, खुदा ने। इतना समझते हैं, परंतु कैसे पैदा करते हैं, कैसे इतना सब वृद्धि को पाते, कुछ भी पता नहीं। ये तो तुम जानते हो। सत्युग में बहुत थोड़ी रचना होती है, जरूर रचयिता भी होगा जो नई दुनिया रचते हैं।
नई दुनिया में देवी देवता पद प्राप्त कराते, ज़रूर पुरानी दुनिया का विनाश भी कराते होंगे, ये कोई भी नहीं जानते। अथा किताब शास्त्र आदि लिखते, समझते हैं ये फिलॉसफी के शास्त्र हैं, फिलॉसफी ज्ञान को कहते, परंतु ये किसी को पता नहीं ज्ञान सागर परम पिता परमात्मा है। किसी को पता नहीं ज्ञान सागर परम पिता परमात्मा है। तुम इन द्वारा नॉलेज पाकर हीरे जैसा बनते हो। ईश्वर की गोद पाना ही हीरे जैसा जन्म है। ईश्वर की गोद पाना ही हीरे जैसा जन्म है। हीरे जैसा बनाने वाला बाप हीरे जैसा बना रहा है। बलिहारी इनकी गाई जाती, सत्यों में बलिहारी की बात ही नहीं, वहां ये ख्याल भी नहीं रहता। तुम अब जानते हो अभी ना शूद्र है ना देवता है, अभी हम ब्राह्मण हैं। इस समय हम क्या हैं? ब्राह्मण हैं। तुम ही स्वदर्शन चक्रधारी बनते हो। यहाँ तुम स्वदर्शन चक्रधारी बन विष्णु कुल में जाकर राज्य करेंगे। स्वदर्शन चक्रधारी कमल पुष्प समान तुम्हें यहाँ ही बनना है। स्वदर्शन चक्रधारी कमल पुष्प समान तुम्हें यहाँ ही बनना है। यहाँ है पुरुषार्थ, वहाँ है प्रारब्ध। ऐसी बातें दुनिया में कोई नहीं जानते। बाबा कहते माया ने तुम्हें तुच्छ बुद्धि बना दिया। तुम्हें हीरे जैसे देवी देवता थे, पहले तुम्हें पता नहीं था। दुनिया में अनेक मतें हैं, कोई क्या कहते हैं, कोई क्या क्या कहते हैं। कोई कहते हैं मनुष्य मरते हैं फिर नए पैदा होते, कोई कहते जैसा संकल्प करते वैसा बन जाते। अनेक प्रकार की मतें हैं। तुम हो श्रीमत पे चलने वाले, श्रीमत से तुम्हें श्रेष्ठ बनते हो, श्रीमत से तुम्हारी भी श्रेष्ठ मत बनती है। तुम ही जानते हो, सब तो नहीं जानेंगे। भले कोई लखपति पदमपति है, इस ज्ञान में आना बड़ा मुश्किल है। कोर्टों में कोई ही आता है, क्योंकि साहूकारों पर लफड़े बहुत हैं। ड्रामा में नूंध ही ऐसी है, गरीब ही ईश्वर की गोद लेते हैं। ये रथ तो उनका है ना, बाप दादा दोनों इकट्ठे हैं, ये तुम समझते हो। निराकार भगवान को अपना शरीर नहीं तो जरूर लोन पर शरीर लेना पड़े, तभी तो भगवान उवाच हो। श्री कृष्ण भगवान उवाच हो नहीं सकता, उनको झट सब जान लेते। यह निराकार, इसलिए इनको कोई जानते नहीं। आजकल बहुत मनुष्य वेश बदलकर श्री कृष्ण का रूप धारण करते हैं, पैसे कमाते हैं, सब माया के मुरीद बन गए। अब तुम ईश्वर के मुरीद बनते हो। कोई तो सौ प्रतिशत ईश्वर के मुरीद बने हैं, उनकी शरण ली है, बाकी सब माया रावण की शरण में फंसे हुए हैं। बाबा ने समझाया, खास भारतवासी सब शोक वाटिका में है, सारी दुनिया ही लंका है। उन्होंने तो शास्त्रों में हद की बातें लिख दी, बेहद का बाप बेहद की बातें सुनाते हैं। तुम जानते हो अब हम ईश्वर की गोद में हैं, फिर हम नई दुनिया के मालिक देवी देवता बनेंगे। वहां तो माया होती नहीं। सूर्यवंशी चंद्रवंशी बड़े साहूकार होते हैं। फिर जब वैश्यवंशी बनते तब हीरे जवाहरात के मंदिर बनाते। पहले पहले जो हीरे जवाहरात के मंदिर बनाते ऐसे महलों में रहते, इसलिए गाया जाता भारत हीरे जैसा था। अभी तो कोड़ी मिसल है यह पतित दुनिया। भारत ही सचखंड पावन था, अभी पतित खंड है। भारत को अभी हम पावन नहीं कहेंगे, अभी हम पावन बन रहे हैं। वहां तो है ही संपूर्ण निर्विकारी दुनिया। श्री कृष्ण की कितनी भारी महिमा है, उसको झूले में झुलाते हैं। श्री कृष्ण जी की कितनी महिमा है, उन्हें झूले में झुलाते हैं, परंतु उनकी बायोग्राफी को नहीं जानते। तुम जानते हो अभी कलयुग है, भारत ही सतयुग था। बरोबर चौरासी जन्म भारतवासी ले सकते हैं। तुम जब अच्छी रीति समझाते हो तो मान लेते हैं। इस ईश्वरीय गोद से भारत हीरे जैसा बनता है। यथा राजा रानी तथा प्रजा, यथा राजा रानी तथा प्रजा, प्रजा को भी हीरे जैसा कहेंगे। अभी यथा राजा रानी तथा प्रजा कोड़ी मिसल है। हीरे जैसा बनाने वाला बाप आया है तो पूरा पूरा पुरुषार्थ करना है। हीरे जैसा बनाने वाले बाप से पूरा योग लगाना है। अंडरलाइन करेंगे, क्या करना है? हीरे जैसा बनाने वाले बाप से पूरा योग लगाना है। तुम जानते हो शिव बाबा से हम बैकुंठ का मालिक बनते हैं। पढ़ाई पर सारा मदार है। पढ़ाई का ख्याल तो सबको करना चाहिए। घर में कामकाज करते भी ऐसा समझो हम गॉड फादर के स्टूडेंट हैं। हमारी पढ़ाई बिल्कुल सहज है। एक घड़ी भी आकर सुनना जरूर है। पॉइंट्स ऐसी अच्छी अच्छी निकलती जो कोई समय अचानक किसको तीर लग जाता। इसलिए मुरली तो कैसे भी करके जरूर सुननी है। नहीं सुन सकते तो कैसे भी करके पढ़ाई पढ़नी है, प्रबंध हो सकता है। पहले तो एक हफ्ता अच्छी रीति समझना है, फिर नई नई पॉइंट समझने के लिए पढ़ना भी जरूर है। बाबा पढ़ाते रहते, पॉइंट्स निकलती रहती। बोर्ड पर भी लिख सकते हो कि बहनों भाइयों आओ, तुम सबको इस सहज ज्ञान सहज राजयोग से हीरे जैसा बनाते हैं। तुम्हारे पास तो चित्र भी सब हैं, उन पे समझाना बहुत सहज है। जैसे छोटे बच्चे को खिलौना दिखा के बताया जाता, पढ़ाते हैं, ये हाथी है, ऐसे ऐसे करता है, ये ऊंट है। चित्र दिखाते बच्चों को बताते हैं ऊंट है, ये हाथी है। मनुष्य को भी परमात्मा का पता नहीं, ना ही जानते कि वो क्या करते हैं। उनके कर्तव्य को ना जानने के कारण बाकी महत्व क्या रहा। तो चित्र पे समझाया जाता, ये परम पिता परमात्मा शिव है, हीरे जैसा बनाने वाला है। इनसे वर्षा मिलता है ब्रह्मा द्वारा। ब्रह्मा कुमार कुमारियों को शिव बाबा पढ़ाकर ऐसा देवी देवता बनाते हैं। पढ़ाया है तभी तो हम समझा सकते हैं ना। आगे नहीं जानते थे कि परम पिता परमात्मा आकर पढ़ाते हैं। समझानी तो बड़ी सहज है कि भारत हीरे जैसा था, अब कोड़ी जैसा है। फिर कोड़ी पिछाड़ी धक्के क्यों खाते हो? ये सब धन माल मिट्टी में मिल जाना है। अब तुम सचखंड के लिए सच्ची कमाई करो। पूरी कमाई न करने के कारण, पूरे कमाई न होने के कारण बिल्कुल साधारण प्रजा में चले जाते हैं। प्रजा के भी नौकर बन जाते, बाप का बनकर फिर बाबा को फारकती दे देते। तो बाबा समझाते, बच्चे घर में भी मुरली मंगा के पढ़ सकते हो, मुरली मिलती रहेगी। आजकल तो सबको मिल ही जाती है। बाबा ने कहा कि कैसे भी करके मुरली मंगा करके भी पढ़ो, कहाँ भी हो पढ़ना जरूर है, पढ़ो और पढ़ाओ। विलायत में भी रहते तुम सर्विस कर सकते हो। बाप का परिचय देना है, प्रभाव तो अंत में ही निकलना है। समझेंगे बरोबर प्राचीन भारत हेवन था, कितना धन यहाँ से लूट कर ले गए। सतयुग में चैतन्य में सारी सृष्टि के तुम मालिक बनते हो, यानी राज्य करते हो। फिर भक्ति मार्ग में जड़ चित्रों को एक कोठरी में बंद कर देते हैं, यादगार बनाते हो। पूजा का सामान भी तो चाहिए ना। अब तुम सब कुछ जान गए हो, हम सब पूज्य थे, अब पुजारी बन गए। पूज्य से पुजारी बनने में हमें कितना समय लगता है। कैसे मंदिर बने, हमने ही तो मंदिर बनाए, हमने अपने जड़ चित्र बनाकर अपनी पूजा शुरू की। कितनी वंडरफुल बातें हैं। बाबा समझाते, बच्चे अब कोई गफलत ना करो, देही अभिमानी बनने से तुम हीरे जैसा बन जाएंगे। देही अभिमानी बनेंगे, हीरे जैसा बन जाएंगे। देह अभिमान में नहीं आना। देह अभिमान में आकर बड़े बड़े हंगामे मचाते, अपना भी सत्यानाश औरों का भी सत्यानाश। ध्यान से समझेंगे, देह अभिमान में आते हैं, अपना भी सत्यानाश औरों का भी। एक ही ज्ञान सागर से कोई तो पढ़कर ताउसी तख्त पर बैठते हैं, कोई दास दासी। देखो लक्ष्मी नारायण स्वर्ग के बादशाह थे, कितनी उनकी महिमा पूजा होती, मंदिर बनाते। अब तुम जानते हो फिर से सूर्यवंशी लक्ष्मी नारायण बन रहे हैं, फिर सूर्यवंशी चंद्रवंशी में आएंगे। राजाई लेना कितना ऊंच पद है। पुरुषार्थ ऐसा करना और कराना है, अगर कराना नहीं जानते तो गोया पुरुषार्थ करना ही नहीं सीखे।
अगर कराना नहीं जानते तो गोया करना ही नहीं सीखे। आप समान नहीं बना सकते हो तो राजा रानी बन नहीं सकते। अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान करना है, ये नशा बहुत थोड़ों को रहता। देही अभिमानी हो रहने से खुशी का पारा चढ़ेगा। देही अभिमानी रहेंगे तो खुशी का पारा चढ़ेगा। मम्मा बाबा को देखो कितने ख्यालात रहते, बाबा को तरस पड़ता, इस बच्चे को मार मिलती है, कैसे बचाया जाए। जैसे कई बांधेलियां हैं, उनको मार पड़ती है तो बाबा सोचते हैं कि कैसे इनको बचाया जाए। ऐशलम देने में कितने हंगामे हैं, शरण देने में भी कितने हंगामे हैं। सर्वशक्तिवान शिव बाबा द्वारा भारत को हीरे जैसा बनने की लॉटरी मिलती है। सर्वशक्तिवान शिव बाबा द्वारा भारत को हीरे जैसा बनाने की लॉटरी मिलती। यहाँ तुम सम्मुख सुनते हो, अच्छा लगता है। बाबा डोज चढ़ाते रहते, बच्चों को कदम कदम श्रीमत पे चलना है। बाबा डोज चढ़ाते हैं, बच्चों को कदम कदम श्रीमत पे चलना है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, सुख देने वाले बाप टीचर सतगुरु का रिगार्ड जरूर रखना है। उनकी मत पे चलना ही उनका रिगार्ड है। घर का कामकाज करते स्वयं को गॉड फादर का स्टूडेंट समझना है। पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना है। मुरली कभी मिस नहीं करनी। सचखंड के लिए सच्ची कमाई जमा करनी है। अटेंशन से सुनेंगे। सुख देने वाले बाप टीचर सतगुरु का रिगार्ड जरूर रखना है। उनकी मत पे चलना उनका रिगार्ड है। घर का कामकाज करते स्वयं को गॉड फादर का स्टूडेंट समझना है। पढ़ाई पे पूरा ध्यान देना है। मुरली मिस नहीं करनी। सचखंड के लिए सच्ची कमाई जमा करनी है। वरदान है पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर को जान मायाजीत बनने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव। पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर को जान मायाजीत बनने वाले मास्टर त्रिकालदर्शी भव। जो बच्चे तीनों कालों को जानते हैं वो कभी माया से हार नहीं खा सकते, क्योंकि वर्तमान क्या है, भविष्य में क्या होने वाला है, दोनों ही त्रिकालदर्शी आत्मा की बुद्धि में स्पष्ट रहता है। क्या हूं, क्या बनने वाला हूं, वर्तमान और भविष्य दोनों का उन्हें नशा रहता है। उसी नशे की खुशी में वो उड़ते रहते हैं। उनके पास, उनके पांव भी धरनी से ऊंचे होते हैं। वह देह, देह के संबंध, देह के पुराने पदार्थों के आकर्षण में कभी नहीं आते। जो बच्चे तीनों कालों को जानते हैं, कभी माया से हार नहीं खा सकते। वर्तमान क्या है, भविष्य में क्या होने वाला है, दोनों ही त्रिकालदर्शी आत्मा की बुद्धि में स्पष्ट रहता है। क्या हूं, क्या बनने वाला हूं, वर्तमान और भविष्य दोनों का उन्हें नशा रहता। उसी नशे की खुशी में उड़ते रहते हैं, इसलिए उनके पांव धरनी से ऊंचे होते हैं। वो देह, देह के संबंध, देह के पुराने पदार्थों के आकर्षण में नहीं आते हैं। स्लोगन, जिनके पास सरलता का गुण है उनके लिए संगठन में चलना बहुत सहज है। जिनके पास सरलता का गुण है उनके लिए संगठन में चलना बहुत सहज है। सरलता मतलब इजी नेचर, जो बड़ी बात को छोटा कर दे, छोटी बात को समाप्त कर दे। जो ये बात सीख गए उनके लिए संगठन में चलना बहुत सहज है। आज हम सब प्रैक्टिस करेंगे, मैं सरल चित्त आत्मा हूँ। सबके बीच में रहते मैं स्वस्थिति में स्थित हूँ। चिंतन करें, मैं सरल चित्त आत्मा हूँ। बाबा ने मुझे बड़ी बात को छोटा करना, छोटी बात को समाप्त कर देना सिखाया है। जो लोग सरल हैं उनके लिए कार्य भी सरल हो जाते हैं, बीमारियां भी सरल हो जाती हैं। परीक्षाओं में सरल व्यक्ति धैर्यवत रहता है। संगठन में एकरस अवस्था में रहता है, हलचल में नहीं आता। अनुभव करें, बाबा की पवित्र किरणें मुझ में समा रही है। मैं सरल चित्त आत्मा हूँ। शुक्रिया बाबा, आपने मुझे सरल चित्त बनना सिखाया, जीवन जीने की कला सिखाई। आपका शुक्रिया। आज पल पल शुक्रिया दिल से निकलता रहे।
सरल चित्त बनाने के लिए शुक्रिया, त्रिकालदर्शी बनाने के लिए शुक्रिया, गोद देने के लिए शुक्रिया, कौड़ी से हीरा बनाने के लिए शुक्रिया। शुक्रिया।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती।